सरल आकृतियों के घेरे, भाग दो, boundary of simple shapes, part two. इस वीडियो में आप जानेंगे कि घेरा क्या होता है और किसी आकृति के घेरे को क्यों और कैसे नापा जाता है।
रेयांश, आ जाओ टहलने चलते हैं।
पापा, आप टहलने क्यों जाते हो? मुझे तो बिल्कुल मज़ा नहीं आता।
टहलने से शरीर स्वस्थ रहता है। डॉक्टर का कहना है कि मेरी उम्र के व्यक्ति को प्रतिदिन कम से कम छह किलोमीटर टहलना चाहिए।
तो क्या आप प्रतिदिन सुबह छह किलोमीटर टहलते हैं?
हाँ, तीन किलोमीटर सुबह और तीन किलोमीटर शाम को।
लेकिन आपको कैसे पता चलता है कि आप तीन किलोमीटर चल चुके हैं?
बहुत आसान है। जैसे मैं पता करता हूँ, वैसे ही तुम भी पता कर सकते हो।
कैसे?
बताता हूँ। मैं जिस पार्क में टहलता हूँ, उसमें टहलने के लिए जो घेरा बनाया गया है, वह एक वर्ग स्क्वायर के आकार का है। उसके एक किनारे की लंबाई 250 मीटर है। अब तुम मुझे बताओ कि मुझे तीन किलोमीटर चलने के लिए इस घेरे के कितने चक्कर लगाने होंगे?
मतलब मुझे इस घेरे की लंबाई पता करनी है?
हाँ।
ठीक है, कोशिश करता हूँ। यह एक वर्ग आकार की आकृति है। इसका मतलब इसके सभी तरफ़ के किनारे 250 मीटर के होंगे। इन चारों किनारों को हम जोड़ देते हैं।
रुको रेयांश।
क्या हुआ पापा?
एक ही नंबर को चार बार जोड़ने से अच्छा है कि आप इस नंबर को चार से गुणा कर दो।
अरे हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। अब एक किनारे की लंबाई को चार से गुणा करके हम इस घेरे की लंबाई पता कर सकते हैं।
तो फिर बताओ, क्या हुई घेरे की लंबाई?
250 में चार से गुणा करने पर आएगा 1000। इसका मतलब इस घेरे की लंबाई हुई 1000 मीटर।
और एक हज़ार मीटर कितना किलोमीटर हुआ?
एक किलोमीटर।
बिल्कुल सही। अब बताओ, तीन किलोमीटर टहलने के लिए इस घेरे के कितने चक्कर लगाने होंगे?
तीन किलोमीटर टहलने के लिए आपको इस घेरे के तीन चक्कर लगाने होंगे।
बिल्कुल सही रेयांश, और यही मैं करता हूँ। इस घेरे के तीन चक्कर लगाता हूँ। इससे मुझे पता चलता है कि मैं तीन किलोमीटर टहल चुका हूँ।
ओह, अब समझा। आप सुबह तीन किलोमीटर और शाम को भी तीन किलोमीटर टहलते हैं। इस तरह आप छह किलोमीटर प्रतिदिन टहलते हैं।
हाँ रेयांश, मैं ऐसा ही करता हूँ।
स्वस्थ रहने के लिए मुझे रोज कितने किलोमीटर चलना चाहिए?
बच्चों को तो स्वस्थ रहने के लिए मैदान में खेलना चाहिए। इसलिए तो तुमको पार्क में ले जा रहा हूँ। तुम खेलना और मैं टहल लूँगा।
ठीक है पापा, चलो।
रेयांश, मैंने अपने खेत के पास वाले खेत को खरीद लिया है। अब हमारा खेत पहले से बड़ा हो गया है।
इसका मतलब अब उसका घेरा भी बड़ा हो गया होगा।
हाँ, और इसलिए तुमको उसके घेरे की लंबाई पता करनी है।
ठीक है, आप मुझे उसके सभी तरफ़ के किनारों की माप बता दीजिए, मैं घेरे की लंबाई बता दूँगा।
मैंने इस पेपर पर खेत के सभी किनारे और उनके नाप लिख दिए हैं। तुम मुझे घेरे की लंबाई बताओ।
ठीक है, इस खेत में तो छह किनारे हैं। इन सभी को जोड़कर मैं इस खेत के घेरे की लंबाई पता कर सकता हूँ।
हाँ, बताओ। फिर क्या होगी घेरे की लंबाई?
नौ मीटर में पाँच मीटर जोड़ा तो हुआ चौदह मीटर। चौदह मीटर में नौ मीटर जोड़ने पर हुआ तेईस मीटर। तेईस मीटर में चार मीटर जोड़ने पर आया सत्ताईस मीटर। सत्ताईस में बाईस मीटर जोड़ा तो उत्तर आया उनचास मीटर। उनचास में इक्कीस मीटर को जोड़ेंगे तो उत्तर आएगा सत्तर मीटर। इसका मतलब अब हमारे खेत के घेरे की लंबाई सत्तर मीटर हो गई है।
बिल्कुल सही बताया रेयांश। अब तुम घेरे की लंबाई की गणना करना अच्छी तरह से सीख गए हो। तो अब तुम गाँव के उन लोगों की मदद कर सकते हो जिनको घेरे की लंबाई निकालनी नहीं आती।
आज आपने सीखा कि किसी भी आकृति के घेरे की लंबाई पता करने के लिए उसके सभी तरफ से किनारों को जोड़ा जाता है और किसी आकृति में कितनी भी भुजाएं या किनारे हों, घेरे की लंबाई निकालने का तरीका एक ही होता है।